मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने माटी कला समाज के प्रति अपनी गहरी प्रशंसा व्यक्त करते हुए कहा कि माटी कला समाज के लोग सामाजिक सरोकारों और राष्ट्र हितों में काम करने के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। उन्होंने कहा कि इस समाज के लोगों को प्रजापत की संज्ञा दी जाती है क्योंकि वे मिट्टी को अपने हुनर के माध्यम से मूर्त रूप प्रदान करते हैं। राज्य सरकार द्वारा प्रदेश की अर्थव्यवस्था को तेज, संतुलित एवं समावेशी बनाने के लिए कला एवं कलाकारों को लगातार प्रोत्साहन दिया जा रहा है। सीएम शर्मा मंगलवार को मुख्यमंत्री निवास पर बजट घोषणाओं के लिए आयोजित धन्यवाद सभा में माटी कला बोर्ड के प्रतिनिधिमंडल को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने अपने पहले ही बजट में हर क्षेत्र में हर वर्ग की आकांक्षाओं और उम्मीदों पर खरा उतरने की पूरी कोशिश की है। बजट को लेकर पूरे प्रदेश में चर्चा है तथा प्रदेशवासियों की खुशहाली में भी हमारी जन सेवा के कार्यों की सार्थकता निहित है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार माटी कला से जुड़े कलाकारों के उत्थान के लिए निरंतर कार्य कर रही है। राज्य सरकार द्वारा पाँच करोड़ रुपए की लागत से माटी कला सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना, माटी कलाकारों को एक हजार इलेक्ट्रिक चाक और मिट्टी गूंथने की मशीनें, हैंडलूम, हैंडीक्राफ्ट एवं एमएसएमई सेक्टर के 50 क्लस्टर अगले तीन साल में विकसित करने जैसे निर्णय किए जाएंगे। साथ ही राज्य के प्रत्येक जिले को एक्सपोर्ट हब बनाने के लिए Rajasthan one district one product policy 2024 लाई जाएगी। सीएम शर्मा ने कहा कि पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत 18 व्यवसायों के दस्तकारों को 5 प्रतिशत की दर पर ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है। राज्य सरकार ऐसे ऋणों पर 2 प्रतिशत का अतिरिक्त ब्याज अनुदान देगी। रोजगार और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए MSME Policy 2024 लाई जाएगी। हमारी सरकार ने उद्यमियों को देश विदेश में अपने उत्पादों की बिक्री में आवश्यक मदद देने के लिए 30 करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। मुख्यमंत्री ने आश्वस्त किया है कि इन सभी योजनाओं को शीघ्र धरातल पर उतारा जाएगा।